खबर उत्कर परदेश के जनपस रावस्ती से है जहां नहर में अग्यात महिला का सोव मिलने से छेतर में हलका मजगया सरीव नहर के ठोकर के बास बने कुंड में अग्यात महिला का सोव उतरता दिखाई दिया ग्रामिलों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने सौव को बाहर निकाल कर सिनाकत के लिए मर्चरी आउद बेज दिया है खाना मलीपूर छेतर के ग्राम पंचाइद गजोबरी के करीब सरीव नहर के ठोकर के पास बने कुंड में बुद्धवार को ये सौव का पैर दिखाई दिया जिसकी जानकारी मिलने पर ग्रामिलों की भीन लग गई जिसकी सूचना पुलिस को दी गई जिस पर इस्पटर राम नवल यादव पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और ग्रामिलों की मदद से कड़ी मसकत करने के बाद सौव को बाहर निकलवाय गया नहर की कुंड से निकाली गई अग्यात महिला की उम्र लगबग 30 वर्स होगी वही पुलिस ने आसपास के ग्रामिलों से काफी देर तक सौव की सिनाकत भी कराई लेकिन उसकी पैशार ना हो पाई सौव को मर्चरी आउस बेज दिया गया है जहां पर पुलिस महिला की सिनाकत करवाने में जुटी हुई है वही घटना की जानकारी होते ही पुलिस छेतरा अधिकारी नगर अतुल कुमार चौबे भी घटना इस तल पर पहुंचे और जांच कर आसपास के ग्रामिलों से पूश्ताच की जा रही है बड़ी कबर स्रावस्ती जनपस से आ रही है जहां नहर में एक अग्यात महिला का सो तैरता हुआ देखा गया जिसके बाद ग्रामिलों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने सो को मर्चरी आउट में रखा है जहां पर उसकी अभी तक सिनाकत नहीं हो पाई है